नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको मंजिष्ठा के फायदे और नुकसान के बारे में बताने वाले हैं। मजीठ पौधे की जड़ को मंजिष्ठा कहा जाता है। इसका अंग्रेजी नाम कॉमन मैडर है। शरीर के कई तरह के रोगों का इलाज करने में यह उपयोगी होता है। मंजिष्ठा को एक बेहतरीन आयुर्वेदिक जड़ी बूटी माना जाता है। हालांकि इस जड़ी बूटी के लिए खेती की जाती है ताकि रोगों के उपचार में उपयोग किया जा सके। मंजिष्ठा डायबिटीज, दिल की बीमारी और कैंसर जैसी समस्या के लिए बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है। इसके अलावा यह रोगों से लड़ने में बहुत प्रभावी होती है। शायद बहुत से लोगों को मंजिष्ठा के बारे में पता नहीं होगा कि यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। चलिए आपको मंजिष्ठा के फायदे और नुकसान के बारे में बताते हैं। प्रतिरक्षा में सुधार करे। शरीर की प्रतिरक्षा में सुधार करने में मंजिष्ठा फायदेमंद होता है, क्योंकि यह जड़ी बूटी संक्रमण से लड़ने में मदद करती है और रोगों से बचाव करती है। त्वचा के लिए फायदेमंद। त्वचा के लिए मंजिष्ठा एक प्रभावी जड़ी बूटी है जो त्वचा से जुड़ी समस्या को ठीक करने में मदद करती है। यह त्वचा के मुहासे व खुजली की समस्या को दूर करता है। इसके अलावा त्वचा के आंतरिक व बाहरी उपयोग के लिए किया जाता है। मंजिष्ठा का उपयोग करने के लिए थोड़े शहद में मंजिष्ठा का पाउडर मिलाकर त्वचा पर लगा सकते हैं। आप चाहे तो इसका उपयोग फेस पैक बनाने में भी कर सकते हैं। बुखार के उपयोग में मंजिष्ठा का उपयोग। मंजिष्ठा एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो बुखार को कम करने में फायदेमंद होता है। इसके अलावा मंजिष्ठा के पाउडर का उपयोग मूत्र संक्रमण व आंत के अल्सर की समस्या को दूर करने में किया जाता है। बालों के लिए फायदेमंद। लोगों में बालों से जुड़ी समस्या अधिक हो रही है, जिसके लिए मंजिष्ठा एक प्रभावी जड़ी बूटी है। इस जड़ी बूटी में प्राकृतिक रूप से रंग के एजेंट होते हैं जो बालों को रंगने में उपयोग किए जाते हैं। यह सफ़ेद बालों को कम करती है और बालों को टूटने से बचाती है। लंबे बाल वाले लोगों को इस जड़ी बूटी का उपयोग करना चाहिए ताकि बालों की समस्या ना हो सके। डायबिटीज़ को नियंत्रित करने में। डायबिटीज़ से पीड़ित लोगों के लिए मंजिष्ठा फायदेमंद होता है। इसमें बहुत से एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को कम कर डायबिटीज़ को नियंत्रित करता है। लेकिन आपका पहले से डायबिटीज़ नियंत्रण में है तो इसका उपयोग बहुत कम करें। कैंसर की रोकथाम करने में। कैंसर की रोकथाम करने में मंजिष्ठा एक प्रभावी जड़ी बूटी है। इस जड़ी बूटी में एंटी कैंसर के गुण होते हैं जो कैंसर को बढ़ने से रोकते हैं। कुछ शोध के अनुसार यह कैंसर को रोकने में सहायक होता है। इसके अलावा यह कैंसर कोशिका को बढ़ने नहीं देता है। मंजिष्ठा में कुछ ऐसे यौगिक होते हैं जो कैंसर से आपका बचाव करते हैं। वजन कम करने में, वजन कम करने के लिए बहुत से लोग कई तरह के घरेलू उपचार करते हैं, लेकिन कोई खास परिणाम नहीं नजर आता है। ऐसे में मंजिष्ठा बहुत लाभदायक घरेलू उपचार माना जाता है। यदि तेजी से वजन कम करना चाहते हैं तो वे लोग इस जड़ी बूटी का उपयोग काढ़े के रूप में कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाय की तरह बनाकर भी इसे पी सकते हैं। मासिक धर्म के दर्द को कम करने में, महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान बहुत दर्द व पीड़ा का सामना करना पड़ता है। इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए मंजिष्ठा का उपयोग फायदेमंद होता है। इसके अलावा बहुत सी महिलाएं अधिक रक्तस्राव जैसी समस्या से परेशान रहती है। उनकी समस्या को ठीक करने के लिए यह जड़ी बूटी दवा के रूप में कार्य करती है। आप मासिक धर्म से घबराए नहीं, मंजिष्ठा का उपयोग करें। पथरी की समस्या दूर करने में मंजिष्ठा जड़ी बूटी दिल के बीमारियों के अलावा किडनी के रोगों के जोखिम को कम करता है। कुछ शोध के अनुसार यह जड़ी बूटी किडनी और पथरी की समस्या के लिए फायदेमंद होता है। इसका उपयोग करने से पहले एक बार चिकित्सक से बात कर ले। मंजिष्ठा के नुकसान। मंजिष्ठा एक तरह से आयुर्वेदिक औषधि की तरह है जो नुकसान नहीं करता है, लेकिन सीमित मात्रा से अधिक उपयोग करने से कुछ निम्न दुष्परिणाम हो सकता है। जैसे गर्भवती व स्तनपान करने वाली महिला को मंजिष्ठा का उपयोग करने से पहले चिकित्सक से सलाह लेनी चाहिए। मंजिष्ठा में रंग एजेंट होते हैं जो मूत्र के रंग को प्रभावित कर सकता है। छोटे बच्चों को देने से पहले चिकित्सक से सलाह लें। जिन लोगों को मंजिष्ठा से एलर्जी की समस्या है उनको इसके उपयोग से परहेज करना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह की और हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।